अंग्रेजी पढ़ने के लिए स्पेलिंग रूल की क्लास। दोस्तों, अगर आप सही से अंग्रेजी पढ़ना, लिखना, बोलना चाहते हैं तो स्पेलिंग रूल सीखने पड़ेंगे, रीडिंग रूल जानना पड़ेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के क्लास को शुरू करते हैं और सीखते हैं पहला रूल। दोस्तों, अगर किसी शब्द में, अगर किसी शब्द में ई आई वाई से पहले, ई आई वाई से पहले क्या हो, सी हो, तो उसका साउंड स यानी कि एस होता है। ठीक है, या यूं कहें कि अगर किसी शब्द में सी के बाद ई आई वाई हो तो उसका साउंड जो है उस शब्द में स होगा। उदाहरण से समझते हैं। ये देखो, सी के बाद क्या है, ई है, यानी कि क्या है आपको याद रखना है, ई आई वाई। सी के बाद अगर ई हो या आई हो या वाई हो तो ऐसे शब्दों में सी का जो उच्चारण है वो स हो जाएगा। सेंट, सी का उच्चारण क्या हो गया, स हो गया। सेंट, सेंट यानी कि प्रतिशत। सी I T Y, C के बाद क्या है, आई है, है ना, तो ई आई वाई आपको याद रखना है। सी के बाद क्या है, आई है, तो सी का उच्चारण क्या बन गया, सिटी। सी का उच्चारण क्या बन गया, सिटी। ठीक है, नेक्स्ट देखो, C Y C L E, C के बाद क्या है, वाई है, है ना, ई आई वाई आपको याद रखना है। तो सी का उच्चारण क्या बन गया, साइकिल। सी का क्या बन गया उच्चारण, साइकिल। आ गई बात समझ में। तो अगर किसी शब्द में सी के बाद, सी के बाद ई आई वाई हो तो ऐसे शब्दों में सी का उच्चारण स होगा। क्लियर है? चलो देखते हैं नेक्स्ट रूल। नेक्स्ट क्या है, अगर किसी शब्द में जी के बाद, अगर किसी शब्द में जी के बाद ई आई वाई हो, ठीक है, फिर से वही आपको ई आई वाई मिल गया, याद रखना है ई आई वाई। तो जी के बाद अगर ई आई वाई हो तो उसका साउंड जे यानी कि ज होता है, जे यानी कि ज होता है। क्लियर है? अभी देखो, जी के बाद ई, जी के बाद ई जेम। नॉर्मली क्या होता है, जी का जो साउंड है, जी का जो उच्चारण है वो ग होता है नॉर्मली, ठीक है, मैक्सिमम टाइम। लेकिन अगर जी के बाद ई आई वाई हो तो ज बन जाएगा। जी के बाद देखो आई, ए एन टी, जी के बाद क्या है, आई है, तो जायंट। जी के बाद क्या है, वाई, तो जिम। जी का उच्चारण क्या बन गया, ज बन गया। ठीक है, अभी समझो इस रूल का कुछ एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन का मतलब अपवाद है, यानी कि ये नियम कुछ शब्दों पे काम नहीं करेगा। ठीक है, वो शब्द क्या है, वो शब्द हैं begin, finger, gear, get, gift, jiggle, girl, give, ठीक है। ऐसे मोस्ट यूजेबल वर्ड्स हैं जिसपे ये रूल काम नहीं करेगा, ठीक है। अभी प्रॉब्लम क्या है ना, इंग्लिश के जो स्पेलिंग रूल्स हैं, इंग्लिश के जो रीडिंग रूल्स हैं, इसकी थोड़ी प्रॉब्लम तो है। ये कुछ, ये जो नियम होते हैं उस पर काम करते हैं, उस पर काम नहीं करते, ठीक है। और इसे मैं कहता हूँ इंग्लिश की माया, है ना, माया, ठीक है। तो अभी क्या है ना कि अगर आपको अंग्रेजी सीखना है तो थोड़ा बहुत नियम को एडजस्ट करना पड़ेगा, एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि हाँ ये नियम ऐसा है, यहाँ पे काम करता है, यहाँ पे काम नहीं करता है। क्लियर क्या? आ गई बात समझ में? बड़े आगे चलो नेक्स्ट देखो, ई ए का उच्चारण किसी शब्द में छोटी ई की मात्रा होती है। क्या होती है? ये देखो, छोटी ई की मात्रा, ये लिखा हुआ है। ई ए का उच्चारण किसी शब्द में छोटी ई की मात्रा होती है, मतलब ई भी आ रहा है और ए भी आ रहा है, ई और ए, तो ई ए हो जाता है, लेकिन नहीं, आपको क्या याद रखना है, छोटी ई की मात्रा। जैसे कि एच ई ए डी, तो क्या बन गया, हेड। सिर्फ आपको ये याद रखना है, एक आर की मात्रा, हेड मतलब सिर, माथा। B R E A D, B R E A D, bread, ठीक है, एक आर की मात्रा बन गया। या आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, जब किसी शब्द में ई ए अगर आ जाए तो ए को काट दो, ए को काट दो, ब्रेड। बी आर ई ए के, ए को काट दो, ब्रेक, ठीक है। ऐसे याद रख पाओगे दोनों तरीके, जैसे आप याद रखना चाहो वैसे याद रख लो। यानी कि ई ए का उच्चारण जो है वो शब्द में छोटी एकार की मात्रा बन जाएगी। या आप ऐसा कर सकते हैं कि अगर किसी शब्द में ई ए आ गया तो ए को काट दो, ए को हटा दो, ठीक है, तो जो उच्चारण निकल के आएगा वो बन जाएगा आपका शब्द, वो बन जाएगा आपका उच्चारण। क्लियर है? कोई डाउट? चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट देखो, जब एक वॉवेल, जब एक वॉवेल किसी शब्द में व्यंजन के बाद हो तो वॉवेल का साउंड लंबा होता है। जब एक वॉवेल किसी शब्द में व्यंजन के बाद हो तो वॉवेल का साउंड लंबा होता है। वॉवेल याद है, ए ई आई ओ यू, इसी को हम लोग वॉवेल कहते हैं, और बाकी जितने अक्षर बच गए वो सारे क्या होते हैं, कॉन्सोनेंट होते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अभी देखो नियम क्या है, जब एक वॉवेल, जब एक वॉवेल किसी शब्द में व्यंजन के बाद हो, व्यंजन है ये ए ई आई ओ यू क्या होता है, वॉवेल होता है। ये देखो व्यंजन के बाद एक वॉवेल आ रहा है तो वॉवेल का साउंड लंबा होगा, वॉवेल का, ठीक है। जी ओ गो, एन ओ नो, थोड़ा ऊंचा साउंड आ रहा है। B E P, W E P, H E he S H E C she, है ना, ऐसा बोलते हैं शी. तो उच्चारण थोड़ा लंबा हो गया, प्रोनाउंसिएशन थोड़ा ज़ोर से करेंगे, मतलब तो उसको खींचेंगे, ठीक है, आ रही है बात समझ में? तो यानी कि कॉन्सोनेंट के बाद वॉवेल आता है तो उच्चारण जो है वॉवेल का, ये जो वॉवेल है इसका उच्चारण थोड़ा खींच के करेंगे, क्लियर? चलो, हमेशा यू आता है और ऐसे शब्द में और ऐसे मामलों में इसे वॉवेल के रूप में काउंट नहीं किया जाता, ऐसे मामलों में इसे वॉवेल के रूप में काउंट नहीं किया जाता। जैसे कि उदाहरण देखिए, क्यू के बाद U, Q U double E N queen, Q U I E T quiet, Q U A L I F Y qualify, Q U I T quit. तो क्यू के बाद आपको अक्सर या यूँ कहें मैक्सिमम शब्दों में आपको यू दिखेगा, ठीक है, और इसमें इसे वॉवेल के रूप में काउंट नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अंग्रेजी में कोई भी शब्द आई यू वी जे के साथ समाप्त नहीं होता, यानी कि किसी भी शब्द के लास्ट में आपको आई यू वी जे देखने को नहीं मिलेगा। किसी भी वर्ड, कोई भी वर्ड लेके आइए जिसमें कि लास्ट में आपको आई यू वी जे मिले, है ना। आप कहेंगे सर मैगी में है, है ना, मैगी में, हालांकि मी M A G ji I E होता है, ठीक है। तो ऐसा कोई शब्द लाइए जो वर्ड हो और उसका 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 कुछ मीनिंग निकलता हो, ऐसा कोई शब्द हो जिसे कुछ मीनिंग निकलता हो। ऐसे कोई शब्द नहीं लेके आ गए जैसे कोई हिंदी का वर्ड लेके आ गए या कोई नाम लेके आ गए, नहीं, वो शब्द होना चाहिए और उसकी मीनिंग होनी चाहिए, यानी वो पार्ट्स ऑफ स्पीच में आना चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, जब किसी शब्द में वाई लास्ट में आता है तो वह ई बन जाता है। जब किसी शब्द में वाई लास्ट में आता है तो वह ई जैसा साउंड करता है, और शर्त यह है कि वो सिंगल सिलेबल वाला वर्ड नहीं होना चाहिए। सिंगल सिलेबल क्या होता है और डबल सिलेबल क्या होता है, जैसे कि आप जैसे ये है M O N E Y, money, money, दो साउंड आ रहा है, है ना, दो साउंड आ रहा है, म नी, पे नी, ठीक है, दो साउंड आ रहा है तो डबल सिलेबल हो गया। और सिंगल सिलेबल क्या होता है, जैसे कि क्राई, क्राई, फ्राई, है ना, एक सिंगल सिलेबल हो गया, ठीक है। तो ये देखो, जब किसी शब्द में वाई लास्ट में आए तो वह ई जैसा साउंड करता है और वो शब्द जो है सिंगल सिलेबल का नहीं होना चाहिए। अगर सिंगल सिलेबल का होगा तो आई जैसा साउंड आएगा, तो सिंगल सिलेबल होगा तो आई जैसा साउंड आएगा। जैसे ये देखो, C R Y, C R Y, है ना, शब्द के लास्ट में ये भी आ रहा है, इसका उच्चारण क्या है, ये देखो, इसका जो उच्चारण है वो ऐसा होगा, क्राई, क्राई, बड़ी की मात्रा आई, है ना, और इसमें क्या है, छोटी ई की मात्रा, मनी, मनी।
P double N Y penny, L A D Y lady, sing, तो ये क्या लेडी सिलेबल डबल है, ठीक है। ये देखो क्राई, फ्राई, ठीक है, माई। तो ऐसे शब्दों में जब सिंगल सिलेबल का शब्द हो और उसमें वाई लास्ट में आए तो उसका उच्चारण जो है वो आई जैसा होगा, उसका जो साउंड है वो आई जैसा होगा। और डबल सिलेबल है तो उसमें छोटी की इकार की मात्रा यानी कि ई और आई, ये डिफरेंस आ जाएगा। क्लियर है, समझ में आया? तो दो तरह के शब्द हैं जिसमें वाई लास्ट में आपको मिलेगा। एक में एक सिंगल सिलेबल होगा तो उसमें आई का साउंड आएगा और डबल सिलेबल होगा तो उसमें ई की मात्रा आएगी, ई का साउंड आएगा। क्लियर है क्या? चलो नेक्स्ट देखो, जब किसी शब्द के लास्ट में ए वाई आता है तो वह ए जैसा साउंड करता है। अगर किसी शब्द के लास्ट में ए वाई आ जाए, क्या आ जाए, ए वाई, तो उसका साउंड जो है ना सिर्फ और सिर्फ ए जैसा आएगा, वाई का साउंड नहीं आएगा, वाई का साउंड नहीं आएगा। D I S P L A Y है ना, D I S P L A Y, display, इसको डिस्प्लाई नहीं पढ़ेंगे, नहीं पढ़ेंगे, है ना, इसे डिस्प्लाई नहीं पढ़ेंगे। अब क्यों नहीं पढ़ेंगे, अभी कहेंगे, अभी देखो जस्ट अभी मैंने बताया था सिंगल सिलेबल डबल सिलेबल, उसमें क्या आ रहा था, वाई आ रहा था लास्ट में, है ना, वाई आ रहा था, तो उसका एक रूल था। लेकिन ऐसे ही किसी शब्द में जिसमें ए के साथ आए वाई, ठीक है, कंडीशन चेंज हो रहा है, कंडीशन सेम नहीं रह रहा है, ठीक है। अगर ए के साथ आए, ये देखो D A Y day, single syllable है, इसको हम लोग क्या पढ़ सकते हैं, उस नियम के तहत जाएंगे तो डाई पढ़ देंगे, यानी कि क्राई वाला नियम, सी आर वाई क्राई। लेकिन यहां पे समझो, यहाँ पे ए के साथ वाई आ रहा है, नियम बदला, नियम बदला, ठीक है ना, तो उच्चारण क्या सिर्फ ए जैसा साउंड आएगा, day, A Y stray, A W A Y away. आ रही बात समझ में? नियम चेंज हो रहा है, नियम सेम नहीं है, ठीक, सबको खिचड़ी मत बनाना। चलो नेक्स्ट देखो, एफ एल और एस अक्सर डबल हो जाते हैं सिंगल वॉवेल के बाद। एफ एल और एस अक्सर डबल हो जाते हैं सिंगल वॉवेल के बाद। ये देखो C L A double S, F L और एस अक्सर डबल हो जाते हैं सिंगल वॉवेल के बाद। ये देखो सिंगल वॉवेल है, इस शब्द में सिंगल अकेला वॉवेल यही है, लास्ट में आया डबल हो गया क्लास। इसमें देखो एक ही वॉवेल है, लास्ट में आया एल, डबल हो गया fall, D O double L doll, single vowel है, लास्ट में आया डबल हो गया। S T U F single vowel है, एफ आया डबल हो गया स्टफ। ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत आ रही बात समझ में? चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है जब किसी शब्द के लास्ट में F U double L full जोड़ा जाता है तो वह सिंगल एफ़ यू एल बन जाता है। जोड़ा आपने एफ़ यू डबल एल, लेकिन वो बनेगा क्या? सिंगल एफ़ यू एल, मतलब F U L, double L नहीं बनेगा। ये देखो, यूथफुल, युवा से, मतलब युवा से भरा हुआ, युवापने से भरा हुआ, grateful, F U double L add हुआ है, लेकिन ये सिंगल शब्द बन, सिंगल एल बन गया। जॉयफुल, ठीक है, क्लियर है, जॉयफुल आनंदपूर्ण। इस रूल के कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, क्लियर है। चलो आई बात समझ में। तो ये थी स्पेलिंग रूल्स, कुछ स्पेलिंग रूल्स, ठीक है। स्पेलिंग रूल्स का भी खजाना भरा पड़ा है, स्पेलिंग रूल्स के पूरा खजाना है, क्योंकि ए ई आई ओ यू ये तो वॉवेल हो गया, फिर पूरा कॉन्सोनेंट पे बेस्ड रूल है, फिर पेयर का रूल है, ओके। तो बहुत सारे रूल्स हैं। तो अगर आप अंग्रेजी सीखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं, Sanjeev Kijani को सब्सक्राइब कर लेना है, रेगुलरली फॉलो करना है, क्लियर है। साथ ही साथ मेरा इंग्लिश टीचर को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसे भी फॉलो कर लीजिए, और जितने भी सोशल मीडिया मीडियम्स हैं, जैसे कि Facebook हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, वहाँ पे भी मैं हूँ, वहाँ पे भी फॉलो कीजिए, और मेरे ऐप Sanjeev Kijani को इंस्टॉल कर लीजिए, क्लियर है। और अगर आपको क्लास पसंद आ रही है, समझ में आ रही है, अच्छा लग रहा है, तो अपने near one, dear one, loved one, जिनको आप प्यार करते हैं, जो आपके करीबी हैं, उनके बीच व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में वीडियो को जरूर से जरूर शेयर कीजिए। Thank you so much, all the best, happy learning.